Namaskaram, हम पढ़ रहे हैं 10th class biology chapter 8, name HowDoOrganismsReproduce. ये हमारी इस लेसन के 10th video है और हम आ गए हैं topic reproduction in human beings. तो आइए शुरू करते हैं। जैसे कि टॉपिक का नाम है रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन बींग्स, कि इंसान के अंदर कैसे प्रजनन होता है, इंसान के अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होता है, इंसान के अंदर बच्चे कैसे पैदा होते हैं, ये आज हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। अब तक हमने पढ़ा था दूसरे जो एनिमल हैं, कोई हाइड्रा है, कहीं अमीबा है, कुछ प्लांट्स हैं, कहीं शुगर केन है, कहीं गवावा है, कहीं, अ, फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, तो इन सब में रिप्रोडक्शन कैसे होता है। अब हम आ गए हैं इंसान के ऊपर। So far we have been discussing the variety of modes that different species use for reproduction. अब तक हम ये डिस्कस कर रहे थे कि अलग-अलग कौन-कौन से तरीके हैं जिनसे अलग-अलग स्पीसीज, अलग-अलग प्रजातियां रिप्रोडक्शन के लिए इस्तेमाल करती हैं। अब तक हम ये पढ़ रहे थे कि अलग-अलग जो स्पीसीज हैं वो किन अलग-अलग मेथड से रिप्रोडक्शन करती हैं। देखिए, कहीं बडिंग है, कहीं एसेक्सुअल है, कहीं सेक्सुअल है, कहीं स्पोर फॉर्मेशन है, कहीं फ्रेगमेंटेशन है, ये सब हम पढ़े थे। Let us now look at the species that we are most interested in, namely humans. कि अब हम उस प्र-, उस स्पीसीज का जिक्र करते हैं, उस स्पीसीज को स्टडी करते हैं जिसमें हम सबसे ज्यादा इंटरेस्टेड है, जिसमें हमारी रुचि सबसे ज्यादा है, और वो कौन सी स्पीसीज है? इंसान। इंसान के अंदर हमारा सबसे ज्यादा इंटरेस्ट होता है। कुछ लोग समझते हैं कि इंसान, कुछ इंसान ऐसा समझते हैं कि पूरी दुनिया उनको सर्व करने के लिए, उनकी सेवा करने के लिए ही बनी है, चाहे वो प्लांट्स हों, चाहे वो दूसरे जानवर हों। तो इंसान कई बार ये गलती मान लेता है, गलत समझ लेता है कि सारे जानवर उसके गुलाम हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। खैर, हम यहाँ रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। Humans use a sexual mode of reproduction. कि इंसान कैसे रिप्रोडक्शन करते हैं? सेक्सुअल से। देखो ना, इंसान में बडिंग होती, ना ही फ्रेगमेंटेशन होती, ना रीजनरेशन होती। इंसान में क्या होता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। How does this process work? ये प्रोसेस कैसे काम करती है, कैसे काम करती है हालांकि अभी हम पढ़ेंगे, लेकिन चलो थोड़ा सा एक क्वेश्चन पूछता है तो हम इसको डिस्कस करते हैं, थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कैसे काम करते हैं इंसान में। इंसान में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, यानी कि नया बच्चा पैदा करने के लिए दो इंसान की जरूरत होती है, एक होती है मेल, एक होती है फीमेल, यानी एक होती है मदर, एक होता है फादर।
तो क्या होता है, दोनों की शादी हो जाती है, आमतौर पे यही होता है। और उसके बाद फीमेल के अंदर फीमेल जो है बच्चा पैदा करती है, क्योंकि फीमेल के अंदर यूट्रस होता है। कहते हैं ना कि माँ के पेट से जन्म लेकर आया है बच्चा, लेकिन एक्चुअली माँ के पेट से नहीं जन्म लेता, कोख से जन्म लेता है। कोख यूट्रस होता है जो, लेकिन उसमें फादर का भी उतना ही रोल होता है। फादर के अंदर क्या बनते हैं, मेल गैमेट स्पर्म बनते हैं। मदर के अंदर बनते हैं फीमेल गैमेट एग बनता है, जिसको ओवम भी कहते हैं। तो फिर सेक्सुअल प्रैक्टिस होती है, कोपुलेशन कहते हैं उसको, सेक्सुअल प्रैक्टिस कहते हैं, या मेटिंग कहते हैं, या संभोग, सहवास, संगम। तो उसके दौरान क्या होता है, मेल के अंदर से गैमेट स्पर्म जो है फीमेल के अंदर चले जाते हैं, और फीमेल के अंदर एग होता है। एग और स्पर्म मिलकर फिर जाइगोट बनाते हैं। जाइगोट फिर यूट्रस के अंदर, माँ की कोख के अंदर ही स्थापित हो जाता है। फिर नौ महीने में वो जाइगोट पूरा एक बेबी में कन्वर्ट हो जाता है, बेबी बन जाता है। फिर नौ महीने बाद डिलीवरी होती है और एक बच्चे का जन्म होता है। उसके बाद फिर भी काफी दिनों तक क्या करती है माँ, उस बच्चे को दूध पिलाती है। धीरे धीरे उसके दांत आ जाते हैं बच्चे के, उसको खाना, दूसरा खाना खिलाना शुरू करते हैं, चलना फिरना शुरू कर देता है वो, और फिर वो इंडिपेंडेंट हो जाता है, स्वतंत्र हो जाता है। चलो अब हम इसको डिटेल में पढ़ते हैं। Let us begin an apparently unrelated point. कहते हैं हम एक ऐसे बिंदु से शुरू करते हैं, एक, एक अनरिलेटेड से बिंदु से जो जुड़ा हुआ नहीं है डायरेक्ट, उस वहां से शुरू करते हैं। All of us know that our bodies change as we become older. हम सब जानते हैं कि जैसे जैसे हम बूढ़े होते जाते हैं, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है, हमारे शरीर में चेंज आने शुरू होते हैं। You have learned changes that take place in your body earlier in class eighth also. आठवीं क्लास में भी एक रिप्रोडक्शन नाम का लेसन है, वहां पर आप पढ़कर आए हो कि जैसे उम्र बढ़ती है तो शरीर में क्या क्या चेंज आते हैं, क्या क्या चेंज आते हैं, दाढ़ी मूछें आने लगती हैं, ब्रेस्ट डेवलपमेंट होने लगता है, ये सब। We notice that our height has increased continuously from early age till now. कि हम ये नोटिस करते हैं कि हमारी जो शुरू से, जो बचपन से हमारी जो है हाइट बढ़ती रहती है, हमारी लंबाई बढ़ती रहती है अब तक। अभी आपकी उम्र कितनी होगी? मेरा अंदाजा है आपकी तेरह चौदह साल उम्र होगी अभी, है ना? आपकी तेरह साल होगी उम्र, या चौदह साल होगी, या बारह साल होगी आपकी उम्र, तेरह चौदह है ना, ऐसा।
वी एक्वायर, पंद्रह भी हो सकती है किसी की, कोई बड़ी बात नहीं है। We acquire teeth, we even lose the old so called milk teeth and acquire new ones. कि हमारे क्या होते हैं, दांत आते हैं पहले। देखो जो बच्चा होता है जब उसकी उम्र पाँच छह महीने की हो जाती है फिर उसके दांत आने शुरू हो जाते हैं। फिर पुराने उनको क्या बोलते हैं, मिल्क, दूध के दांत कह देते हैं। फिर थोड़े कई साल बाद जब छह सात साल का हो जाता है तो उसके दांत टूटने लगते हैं, हमारे दांत टूटने लगते हैं। फिर हमारे परमानेंट टीथ आते हैं। तो जिंदगी में हमारे दो बार दांत आते हैं, एक बार टेम्पोरेरी जो कुछ साल बाद टूट जाते हैं, फिर आते हैं परमानेंट जो अगर टूट जाए फिर दोबारा नहीं आते। तो दो बार दांत आते हैं हमारे अंदर। All of these are changes that can be grouped under the general process of growth in which the body becomes larger. ये जो भी चेंज आते हैं, जो हम बात अभी तक बात कर रहे थे कि दांत आ जाना, दांत टूट जाना, हाइट बढ़ जाना, ये सारे के सारे चेंज जो हैं हम ग्रोथ के अंदर ले सकते हैं कि ग्रोथ हो रही है, हमारे शरीर की वृद्धि हो रही है, हमारा शरीर बड़ा हो रहा है, हमारा शरीर लार्ज बनता जा रहा है। But in early teenage years a whole new set of changes occurs that cannot be explained simply as body enlargement. कि जो अर्ली टीनेज ईयर होते हैं, यानी कि जो ग्यारह बारह साल की जो उम्र होती है, उसके अंदर हमारी बॉडी में ऐसे चेंज आते हैं, ऐसे चेंज आते, ऐसे बदलाव आते हैं जिनको हम ये नहीं कह सकते कि खाली शरीर का विकास, शरीर बड़ा हो रहा है, वो स्पेशल बदलाव होते हैं। Instead the appearance of the body changes. कि क्या होता है, हमारा शरीर कैसा दिखता है उसमें बदलाव आ जाता है। कि देखो दस साल पहले तो आपकी दाढ़ी मूछें नहीं होती, ग्यारह बारह साल की उम्र के बाद छोटी छोटी दाढ़ी, थोड़ी थोड़ी मूछें आने लग जाती हैं। तो अब क्या होता है, बचपन में आप अपनी फोटो देखना और अब आप जब आप कॉलेज में चले जाओगे तब आप अपनी फोटो देखना, तो क्या बाद में तो आप ऐसे मर्द बन जाते हो ना, ऐसे मूछें आने लगती हैं, लड़कियों में भी क्या ब्रेस्ट डेवलपमेंट होने लगती है, हो, हो जाती है। तो शरीर में शरीर अलग दिखने लगता है। बचपन में कुछ अलग से दिख रहे थे, जवानी में कुछ अलग दिखने लगते हैं। Proportions change, new features appear. Proportion change हो जाता है। प्रोपोर्शन मतलब कि कौन सा अंग किस मात्रा में बढ़ रहा है। ऐसा नहीं है कि सारे अंग पूरी उतनी स्पीड से बढ़ते हैं। जैसे अपनी नाक है थोड़ी स्लो बढ़ती है, टांगे हाथ हैं ज्यादा लंबे हो जाते हैं, उंगलियां ज्यादा लंबी हो जाती हैं, ऐसे। तो प्रोपोर्शन में अपने अपनी मात्रा में, एक उचित मात्रा में अलग अलग अंग बढ़ते हैं। न्यू फीचर्स अपीयर, नए नए फीचर, नए नए बदलाव आ जाते हैं। जैसे दाढ़ी मूछ आना बचपन में नहीं थी, ब्रेस्ट डेवलपमेंट लड़कियों में, लड़कों में नहीं होती, लड़कियों में हो जाती है। And so do new sensations, और नई संवेदनाएं आती हैं। यानी कि मन में हम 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 ज्यादा एक अलग तरह की संवेदना, एक अलग तरह की हमारे अंदर सेंस आती है। क्या होता है, जैसे जो लड़के हैं वो लड़क जैसे जो लड़के हैं वो लड़ उन, उनके अंदर लड़कियों के प्रति एक हल्की सी आकर्षण की भावनाएं उत्पन्न होने लगती हैं। उसी तरह लड़कियों के अंदर लड़कों के प्रति एक हल्की सी आकर्षण की भावनाएं, संवेदनाएं उत्पन्न होने लगती हैं। तो शरीर में एक नया बदलाव आने लगते हैं इस उम्र में। Some of these changes are common to both boys and girls. कुछ चेंजेस ऐसे होते हैं जो बॉयज और गर्ल्स दोनों में एक जैसे होते हैं, जैसे हाइट का बढ़ना। तो कुछ कैरेक्टर तो क्या होते हैं दोनों में एक जैसे होते हैं, चेंज होते हैं। जैसे दांत दोनों में चेंज हो, दोनों में दांत टूटते हैं फिर नए दांत आते हैं, हाइट बढ़ती है। तो कुछ कैरेक्टर तो दोनों में सेम होते हैं, बट कुछ कैरेक्टर अलग अलग भी होते हैं। <clears throat> We begin to notice thick hair growing in new parts of the body such as armpits and the genital area between the thighs, which can also become darker in color. शरीर पर क्या है, हम क्या नोटिस करते हैं, हेयर ग्रोथ आने लगती है। मतलब शरीर पर कुछ जगहों पर बाल आने लगते हैं। जैसे जो आर्म पिट होती है, आर्म पिट जो हमारे बाजुओं के जो बगल में जो जगह होती है बाजुओं के नीचे, उस जगह पर क्या है, हेयर ग्रोथ, बाल आने शुरू हो जाते हैं। चेंजेस, ये चेंजेस हैं जो 10, 11, 12 साल की उम्र के में आने शुरू होते हैं। जो जेनिटल एरिया होता है बिटवीन द थाइज, जो हमारे थाइज होते हैं, जो टांगों के बीच में जो जेनिटल एरिया होता है, है ना, जहां पर जो पेशाब करने का जो रास्ता होता है, उस वहां का जो एरिया होता है उसको बोलते हैं जेनिटल एरिया। वहां पर भी क्या है, हेयर, हेयर ग्रो करने शुरू कर देते हैं, बाल आने लगते हैं। Which can also become darker in colour. और जो जेनिटल एरिया है ये, इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाता है, हल्का सा गहरा कलर हो जाता है। जैसे कि मान लो, जैसे एक, ये तो बहुत सिंपल सा डायग्राम मैंने बना दिया कि जो आर्म पिट है, आर्म पिट क्या कि जो हमारी बाजुओं के नीचे जो ये वाली जगह होती है आर्म पिट, ठीक है, बगल वाली जगह, यहाँ पर हेयर ग्रोथ, हेयर यहाँ पर बाल आने शुरू हो जाते हैं। और जो जेनिटल एरिया है, थाइस, जो हमारी थाइस के बीच का जो जेनिटल एरिया है, यहाँ पर भी क्या है, हेयर ग्रोथ, बाल आने शुरू हो जाते हैं। Thinner hair can also appear on legs and arms as well as on the face. कि जो थोड़े पतले पतले बाल कहाँ आने लगते हैं, हमारी टांगों पर भी बाल आने लगते हैं, हमारी बाजुओं पर भी बाल आने लगते हैं, और तो और हमारे फेस पर, हमारे मुंह पर भी थोड़े छोटे पतले पतले बाल आने शुरू हो जाते हैं। The skin frequently becomes oily and we might begin to develop pimples. हमारी जो स्किन क्या होती है, ऑयली हो जाती है, तेल तेल या स्किन, चिकनी स्किन हो जाती है। <clears throat> और हमें क्या हो जाते हैं, पिंपल्स भी आने शुरू हो जाते हैं। हमारे चेहरे पर फुंसियां, छोटी छोटी फुंसियां, पिंपल्स आने शुरू हो जाते हैं। आपने टीवी में काफी सारी ऐड देखे होंगे, वो बोलते हैं ऑयली स्किन, ये फेस वॉश आते हैं कई सारे कि ऑयली स्किन से छुटकारा पाने के लिए फेस वॉश यूज करें ये वो, तो वो अपना सामान बेचने के लिए बहुत बेवकूफ़ बनाते हैं। तो ऑयली ऑयली स्किन क्यों होती है हमारी? ये नेचुरल होती है। हमारी स्किन के अंदर कुछ ऑयल ग्लैंड होते हैं जिनकी वजह से हमारी त्वचा चिकनी चिकनी हो जाती है और हमें पिंपल्स आने लग जाते हैं ग्यारह बारह तेरह साल की उम्र, जो आपकी उम्र है, आप देखना, आपकी, आप अपनी क्लास में भी देखना, कई कई बच्चों के कई बार पिंपल्स आ जाते हैं। तो वो प्राकृतिक है, वो नेचुरल है, उसमें ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं होती, वो खुद ठीक भी हो जाते हैं। हाँ, अगर ज़्यादा पिंपल्स निकल आए, आपका चेहरा ज़्यादा बिगड़ जाए, ज़्यादा पिंपल्स हो जाए या ज़्यादा दर्द आने लगे, उनमें पस पड़ जाए, तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। लेकिन एक आध पिंपल आ गया तो हम ऐसे क्रीमें लगाने लगे, फेस वॉश लगाने लगे, तो उसकी ज़रूरत नहीं होती। तो जो ये अपना सामान बेचने के लिए टीवी में काफ़ी सारी ऐड ऐसे दिखाते, ऐसे डरा डराते डराते रहते हैं। लेकिन पिंपल्स आना का एक नेचुरल सा चेंज है बॉडी में। अगर ज़्यादा आ जाए तो आपको डॉक्टर से सलाह जरूर लेनी चाहिए। We begin to be conscious and aware of both our own bodies and those of others in new ways. हम कॉन्शियस हो जाते हैं। कॉन्शियस मतलब हमारी समझ बढ़ जाती है। हम किसकी, किसके प्रति, हमारे खुद के शरीर के प्रति और दूसरों के शरीर के प्रति हम ज़्यादा सचेत हो जाते हैं। हमारी, हमारी क्या है, समझ बढ़ जाती है। जो मैंने पहले बताया था कि लड़कों में क्या है, लड़कियों के प्रति एक हल्के से आकर्षण की भावना उत्पन्न होती है और उसी तरह से लड़कियों के अंदर भी लड़कों के प्रति एक आकर्षण की भावना पैदा होती है। अच्छा, जो ये चेंजेस हमने पढ़े हैं ये बॉयज और गर्ल्स दोनों में सेम है। देखो, दोनों के आर्मपिट के नीचे जो है बाल आने लगते हैं, दोनों में ही जेनिटल एरिया में बाल आने लगते हैं, ठीक है। तो दोनों में ही पिंपल्स होने लगती है, ऑयली स्किन हो जाती है। ये जो ये अभी हम चेंज पढ़े हैं ये दोनों बॉयज और गर्ल्स दोनों में होते हैं, दोनों में कॉमन होते हैं। On the other hand there are also changes taking place that are different between boys and girls. लेकिन दूसरी तरफ क्या है, कुछ ऐसे चेंज होते हैं जो बॉयज में अलग होते हैं और गर्ल्स में अलग होते हैं। In girls breast size begins to increase with darkening of the skin of the nipples at the tips of the breast. कि लड़कियों में क्या है, देखो ब्रेस्ट दोनों में होती है, बॉयज में भी और गर्ल्स में भी, लेकिन लड़कियों में ब्रेस्ट का साइज बड़ा हो जाता है, ब्रेस्ट मैच्योर हो जाती है, और जो उनमें निप्पल्स की जो स्किन होती है, ठीक है, जहां पर से जो मदर्स है जो अपने बच्चों को दूध पिलाती है, उसको उस पॉइंट को बोलते हैं निप्पल। तो जो निप्पल की जो स्किन है वो डार्क होनी, गहरी रंग की डार्क होनी शुरू हो जाती है। Also girls begin to menstruate at around this time, और लड़कियों में मेंस्ट्रुअल साइकिल भी शुरू हो जाता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल इसको हिंदी में बोलते हैं रजोधर्म, इसको या मासिक धर्म, ये सब बोलते हैं इसको, शायद महा माहवारी भी बोलते हैं। तो एक महीने में एक बार होता है, इसको क्या बोलते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल। अभी मैं आगे थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ाऊंगा।
अच्छा, एक और बात बताऊं, जब सब, पहली बार जब किसी लड़की को जब सब, सबसे पहली बार जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उसको बोलते हैं मेनार्क। किसी लड़की को जीवन में जो सबसे पहला मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उसको बोलते हैं मेनार्क। खैर आगे हम मेंस्ट्रुअल साइकिल को थोड़ा और डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो लड़कियों में क्या होता है, ये ब्रेस्ट डेवलपमेंट और मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाता है। तो अब ये क्या सिर्फ लड़कियों में होता है, लड़कों में नहीं होता। Boys begin to have new thick hair growth on the face and their voices begin to crack. लड़कों में क्या हो जाती है, फेस के ऊपर और ज्यादा बाल आने शुरू हो जाते हैं, यानी कि दाढ़ी आने शुरू हो जाती है, मूछ आने शुरू हो जाती है, जो लड़कियों में ऐसा नहीं हो पाता। And their voices begin to crack, और जो लड़कों की आवाज है वो क्रैक होने लगती है, फटने लगती है हल्की सी। या दूसरी बात मैं बताऊं, लड़कों की आवाज भारी हो जाती है। अब अपनी क्लास में देखना, लड़कियों की आवाज तीखी होती है, पतली होती है, और लड़कों की आवाज मोटी होती है, भारी आवाज होती है। फिल्मों में भी देखना, फिल्मों में जब हीरो चिल्लाता है तो मोटी आवाज में चिल्लाता है, ओ ऐसे। लड़कियां जब हीरोइन या कुछ को गुंडे उठा लेते हैं तो बचाओ बचाओ, वो तीखी आवाज में चिल्लाती है। Further the penis occasionally begins to begins to become enlarged and erect either in day dreams और एट नाइट। जो पेनिस होता है, जो पेनिस किसमें होता है, मेल्स में होता है, आपको पता है मेल्स में होता है। मेल्स में जो पेशाब करने का जो रास्ता होता है उसको पेनिस कहते हैं। तो पेनिस जो है उसका साइज बढ़ जाता है थोड़ा, और जो लड़कों में ऐसा होता है कि पेनिस वैसे लड़कों में ही होता है, तो क्या होता है कि कभी-कभी पेनिस जो है सीधा हो जाता है, हार सीधा इरेक्ट हो जाता है और एनलार्ज हो जाता है, मतलब वो उसका साइज बढ़ जाता है। कभी-कभी वो दिन में कुछ सोचते हुए, कोई विचार करते हुए, या कई बार रात में भी, रात में भी ऐसा हो जाता है। तो ये टेम्पोरेरी होता है, कुछ टाइम, कुछ समय के लिए पेनिस का जो साइज है वो सीधा हो जाता है, वो उसका जो साइज है थोड़ा बड़ा हो जाता है वो साइज। तो कई बार दिन में कुछ सोचते हुए या कई बार रात में ऐसा कभी-कभी हो जाता है। तो ये चेंज थे जो हैं मेल और फीमेल में थोड़े अलग-अलग होते हैं। अच्छा, ऐसा होता किसी वजह से है, हॉर्मोन्स की वजह से होता है। कोई आपसे पूछे भी मेल और फीमेल दोनों में ब्रेस्ट हैं, तो फिर लड़कियों में ही ब्रेस्ट क्यों बड़े हो जाते हैं? जो है मतलब मदर है वही बच्चों को दूध क्यों पिलाती है? फादर आपने देखा ना, फादर कोई दूध नहीं पिलाता बच्चों को, मदर ही दूध, दूध पिलाती है, क्योंकि मदर के अंदर ही दूध बनता है। क्योंकि ऐसा होता क्या है, ब्रेस्ट की डेवलपमेंट के लिए या मिल्क प्रोडक्शन के लिए जो हार्मोन होते हैं वो मदर में अलग होते हैं, वो मदर में ज़्यादा होते हैं, इसलिए मदर में क्या होता है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो जाती है। फादर में अलग हार्मोन होते हैं, इसलिए आप कोई आपसे पूछे भी दाढ़ी मूछें लड़कियों क्यों नहीं आती, लड़कों को ही दाढ़ी मूछें क्यों आती हैं? तो लड़कों को इसलिए आती हैं क्योंकि दाढ़ी मूछ उगाने के लिए जो हार्मोन होते हैं वो लड़कों में ज़्यादा होता है, इसलिए लड़कों में ज़्यादा दाढ़ी आती है।
रेयरली आपने देखा होगा, रेयरली किसी लड़की को भी कई बार थोड़ी छोटी छोटी मोटी दाढ़ी आ जाती है ना, थोड़ी थोड़ी सी हल्की हल्की सी। वो क्यों आ जाती है? क्योंकि लड़कियों में भी हार्मोन तो होता है वो, लेकिन वो बहुत कम मात्रा में होता है, इसलिए लड़कियों में दाढ़ी मूछें ज़्यादा नहीं आती। लड़कों में ज़्यादा हार्मोन होता है इसलिए उनमें ज़्यादा दाढ़ी मूछें आती हैं। उसी तरह से ब्रेस्ट डेवलपमेंट में क्या है, जो हार्मोन जिम्मेवार हैं वो लड़कियों में होते हैं, इसलिए लड़कियों में ब्रेस्ट डेवलपमेंट होती है, लड़कों में नहीं होती। All of these changes take place slowly over a period of months and years. कि जो ये चेंज आते हैं, ये बदलाव होते हैं, ये क्या है, धीरे धीरे होते हैं, इनमें कई महीने और कई साल लग जाते हैं। जैसे ऐसा नहीं होता कि आज आप रात को सोए, सुबह आपकी दाढ़ी मूछें आ गई, इतना जल्दी नहीं होता। धीरे धीरे ब्रेस्ट डेवलपमेंट होती है, धीरे धीरे दाढ़ी मूछें आने शुरू हो जाती है। देखना आप कई बार अभी क्लास में देखो, धीरे धीरे पहले छोटी छोटी मूछें सी आती है, एक पतली सी लाइन सी आती है, फिर धीरे धीरे दाढ़ी आनी शुरू हो जाती है, फिर एक बार कटवाता है कोई, दो बार कटवाता है, फिर ज़्यादा आनी शुरू हो जाती है। <clears throat> तो ऐसे धीरे धीरे ये चेंज आते हैं, एकदम से नहीं आते। They do not happen all at the same time in one person, nor do they happen at an exact age. अच्छा, जो ये चेंजेस होते हैं ना, ये हर एक इंसान में एक सेम टाइम पर नहीं होते, और क्या है, एक सेम उम्र में नहीं होते। जैसे कई बार आप देखते हो किसी किसी लड़कों में दाढ़ जो मूछें हैं वो नाइन्थ क्लास में आनी शुरू हो जाती है, किसी किसी में हल्की हल्की मूछें एट्थ क्लास में आनी शुरू हो जाती है, किसी किसी में हल्की हल्की मूछें एट्थ में भी नहीं आती, नाइन्थ में भी नहीं आती, टेंथ में आनी शुरू हो जाती हैं। किसी किसी लड़के में मूछें इलेवेंथ क्लास में आनी शुरू होती है, किसी किसी की ट्वेल्थ क्लास में आनी शुरू हो जाती है। तो ऐसे इसकी एक फिक्स उम्र नहीं होती, किसी की एक साल पहले आनी शुरू होगी, किसी की एक साल बाद आनी शुरू होगी। लड़कियों में भी ऐसा ही होता है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट ऐसे ही होती है, तो एक एग्जैक्ट एज नहीं होती। हालांकि क्या है, लड़कियों में थोड़ा जल्दी आने शुरू हो जाते हैं चेंजेस, लगा लो लगभग, अ, नौ दस, दस साल की उम्र में चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। लड़कियों में थोड़ा लेट ग्यारह बारह के साल में जो है चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि भी सभी को आठवीं क्लास में ही दाढ़ी आएगी या सभी को नौवीं में ही आएगी, ऐसा नहीं होता। किसी को नौवीं क्लास में दाढ़ी आनी शुरू हो जाती है मूछे, किसी की दसवीं में, किसी की ग्यारहवीं में, ऐसे एग्जैक्ट एज नहीं होती। अपने अपने शरीर के अकॉर्डिंगली वो अलग अलग स्पीड से चलती है। In some people they happen early and quickly while in others they can happen slowly. कि कुछ लोगों में तो ये चेंज जल्दी आ जाते हैं और थोड़ा फास्ट आ जाते हैं, और कुछ लोगों में ये चेंज, कुछ बच्चों में ये चेंज धीरे धीरे आते हैं। Also each change does not become complete quickly either.
और ऐसा भी नहीं होता कि कोई एक जो चेंज आता है वो एकदम से पूरा कंप्लीट हो जाता है, है ना। जैसे मतलब दाढ़ी आनी शुरू हुई तो एकदम से ही आ जाएगी, नहीं, धीरे धीरे होता है। So for example, thick hair on the face in boys appears as a few scattered hairs first and only slowly does the growth begin to become uniform. कि जैसे एक एग्जांपल से समझाता है कि लड़कों में क्या है, जो दाढ़ी आती है वो कैसे आती है, पहले स्कैटर्ड आती है, फ्यू स्कैटर्ड हेयर्स, यानी कि पहले दूर दूर हल्के हल्के, कहते हैं छिद्दे छिद्दे, यानी कि हल्के हल्के हल्की हल्की सी दाल, दान, दाढ़ी आनी शुरू हो जाती है दूर दूर से। फिर बाद में क्या है, बाद में ये धीरे धीरे यूनिफॉर्म एक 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 सरी हो जाती है, पूरी घनी घनी दाढ़ी आ जाती है। आप देखते हो ना, पहले थोड़ी सी मूछें सी आती हैं, थोड़ी सी ठुड्डी पे थोड़ी सी आ जाती है, है ना, लेकिन बाद में क्या है, पूरी ऐसे कलम से लेती हुई पूरी पूरी दाढ़ी आ जाती है। तो कहते हैं दाढ़ी क्या धीरे धीरे आती है, एकदम से नहीं आती, धीरे धीरे पहले थोड़ी मूछें आएंगी, फिर थोड़ी ठुड्डी पर आएगी, फिर चिन पर आएगी, फिर गालों पर आएगी, ऐसे फिर पूरा माउथ पर पूरी आ जाएगी। Even so all these changes show differences between people. कि जो ये चेंजेस हैं, एक तो आते धीरे धीरे हैं और दूसरा अलग अलग इंसानों में अलग अलग होते हैं चेंजेस। जैसे आप देखोगे ना, जो दाढ़ी है, दाढ़ी का पैटर्न देखना आप अलग अलग लोगों में अलग अलग सा होता है। कि जैसे जापानी होते हैं, चीनी लोग जो होते हैं, उनकी मूछें अलग सी होती हैं, है ना। चाइन चाइनीज लोगों की मूछें अलग होती हैं। हमारी देखो राजस्थान में थोड़ी मूछें अलग टाइप की, भारी मूछें, है ना, कि मतलब किसी किसी की तो मूछ देखोगे थोड़ी सी आती है, किसी की पूरी भारी भरकम दाढ़ी आती है, किसी की मूछें स्लोली स्लोली बड़ी होती है, किसी की बड़ी तेजी से बड़ी हो जाती है। कहते हैं ना कि इसकी तो दाढ़ी ज़्यादा आती है, ये चिकना सा लग रहा है, इसकी दाढ़ी कम आती है। तो ये जो चेंजेस हैं ये अलग अलग इंसानों में अलग अलग होते हैं। Just as we have different shaped noses और fingers, so also we have different patterns of hair growth और size and shape of breast और पेनिस। कि जैसे हमारे सब की जो नाक का साइज है और शेप है वो अलग अलग होता है। किसी नाक किसी के शेप की होती है, किसी की नाक चपटी, किसी की लंबी, किसी की ऐसी होती है। हमारी उंगलियों का जो शेप साइज होता है अलग अलग होता है, है ना। जैसे मेरी कुछ ऐसी है, अभी मेरे पूरी दिख नहीं रही है, ये वाली दिखाता हूँ अंगूठी वाली। तो क्या है, जैसे हमारी उंगलियों की जो शेप है थोड़ी सी अलग अलग सी होती है, किसी के हाथ लंबे होते हैं थोड़े, किसी के थोड़े छोटे होते हैं। उसी तरह से हमारी जो दाढ़ी आती है, हेयर ग्रोथ पैटर्न है, वो अलग अलग होता है। जो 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 ब्रेस्ट का साइज है वो लड़कियों में अलग अलग सा होता है, किसी में थोड़ी ब्रेस्ट थोड़ी छोटी होती है, किसी में थोड़ी ब्रेस्ट थोड़ी बड़ी होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारी बॉडी का अलग अलग होती है। अब नाक का साइज शेप अलग अलग होता है, ठीक है। तो उसी तरह से ब्रेस्ट का साइज, शेप, साइज वो लड़कियों में अलग अलग होता है। उस तरह लड़कों में पेनिस का साइज थोड़ा सा अलग अलग होता है। जैसे हमारी हाइट वाइट भी तो अलग अलग होती है, उसी तरह ये चेंजेस भी थोड़े अलग अलग होते हैं। किसमें थोड़े बड़े चेंजेस आ रहे हैं, किसमें थोड़े थोड़े कम चेंजेस आ रहे हैं। All of these changes are aspects of the sexual maturation of the body. कि ये जो चेंजेस आ रहे हैं बॉडी में, ये क्या दर्शा रहे हैं कि बॉडी सेक्सुअली मैच्योर होती जा रही है। कहते हैं कि जवान होता जा रहा है, समझदार बनता जा रहा है। तो ये जो चेंजेस आ रहे हैं, दाढ़ी आ रही है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो रही है, ये सब क्या है, सेक्सुअल मैच्योरिटी की तरफ इशारा करते हैं कि जो लड़का है या लड़की है वो सेक्सुअली मैच्योर होता जा रहा है। Why does the body show sexual maturation at this age? अब यहाँ पर बुक एक क्वेश्चन पूछती है कि इसी उम्र में बॉडी सेक्सुअल मैच्योरेशन क्यों दिखा रही है। देखिए क्यों दिखाती है। सेक्सुअल मैच्योरेशन का मतलब क्या है कि बॉडी जो है अब रिप्रोडक्शन करने के काबिल बनने जा रही है, है ना। जैसे रिप्रोडक्शन बनने के लिए तैयार करने के लिए तैयार हो रही है बॉडी। अब जैसे नौ महीने में एक बच्चा पैदा हुआ है, अब जो बच्चा पैदा हो गया है अब वो बहुत छोटा होता है, उसके दांत भी नहीं होते। अब ऐसे तो नहीं कि वो अभी नौ महीने में बच्चा पैदा हुआ है अब आगे फिर वो दोबारा एक और बच्चा पैदा कर देगा, नहीं। पहले क्या करेगा वो, थोड़ा बड़ा होएगा, चलना फिरना सीखेगा, मैच्योर होएगा, तब तभी तो क्या है, फिर जब वो दस साल का हो जाएगा उस फिर उसकी बॉडी सेक्सुअली मैच्योर होना स्टार्ट करेगी। तो आपको पता है जैसे भारत में शादी की जो एज है वो क्या है, पहले जो एज ये थी लड़कियों में थी शादी की कानून उम्र अठारह साल और लड़कों में थी इक्कीस साल। कि आप लड़की की शादी करना चाहते हो तो अठारह साल के बाद कीजिए, लड़के की करना चाहते हो तो इक्कीस साल के बाद कीजिए। हालांकि अभी मैंने न्यूज़ पढ़ी थी कुछ दिनों पहले कि सरकार ये चाह रही है, अभी डिस्कस कर रही है कि लड़कियों की उम्र भी अठारह से बढ़ाकर इक्कीस साल कर दी जाए, कि लड़कों की तो उम्र है इक्कीस साल शादी की, लड़कियों की भी इक्कीस कर दी जाए। अभी शायद वो विचार कर रहे हैं इस पर, अभी शायद पता नहीं वो लागू हो गई है बात या नहीं, अभी मुझे नहीं पता। हाँ, लेकिन यह है कि पहला लड़कियों की अठारह थी, लड़कों की इक्कीस। अभी सरकार इसको मॉडिफाई करने जा रही है कि लड़कियों की शादी की उम्र भी इक्कीस साल और लड़कों की भी इक्कीस साल। अभी मुझे नहीं पता कि अभी लागू हो गया है या अभी अभी कुछ दिनों में होगा, तो मैं आपको बताऊंगा जरूर। ये उम्र जो है क्यों सरकार चाहती है कि अठारह साल हो या इक्कीस साल हो, ये सरकार इसलिए चाहती है, इसके पीछे वैज्ञानिक कारण है, क्योंकि इस उम्र में जो है, देखो बच्चा पैदा करने के लिए लड़की का शरीर पहले पूरा मैच्योर होना चाहिए। अगर कम उम्र में लड़की की शादी कर दी जाए और कम उम्र में वो प्रेग्नेंट होके माँ बन जाए तो बच्चा क्या है, कमजोर पैदा होगा और हो सकता है बच्चे की जान भी चली जाए, हो सकता है माँ की जान भी चली जाए। और लड़का भी बड़ा होना चाहिए ताकि तभी तो वो एक पिता का रोल, एक फादर का रोल अदा कर पाएगा।
इसलिए हमें लड़का या लड़की की शादी उस उम्र में करनी चाहिए जब वो एक नया परिवार एक संभालने के लायक हो जा सके, जब वो माता पिता बनने के काबिल बन जा सके। जो पहले से ही बच्चे हैं वो आगे बच्चे कैसे पैदा करेंगे? तो और यहाँ पर इसलिए इसलिए इस उम्र में सेक्सुअल मैच्योरिटी आनी शुरू होती है कि 10-11 साल की उम्र में सेक्सुअल मैच्योरिटी स्टार्ट हो जाती है और करीब 18 साल तक जो है शरीर पूरा सेक्सुअली मैच्योर हो जाता है। तो इसलिए ये एक सेक्सुअल मैच्योरिटी के लिए एक सही उम्र होती है। We have talked about the need for specialized cell types in multicellular bodies <clears throat> to carry out specialized functions. कि हमने पिछले वाले वीडियोस में बात करी थी कि क्या होता है, मल्टीसेलुलर जो ऑर्गेनिज्म है उनमें बेबीज पैदा करने के लिए या फिर स्पेशल काम करने के लिए क्या है, स्पेशल सेल्स होती हैं। तो स्पेशली बात करें बेबीज पैदा करने के लिए वहां पर क्या है, स्पेशल सेल की जरूरत पड़ती है। जिसको the creation of germ cells to participate in sexual reproduction is another specialized function. कि जर्म सेल्स क्या, जो गैमीट बनते हैं, male gamete, female gamete, egg और स्पर्म, ये बनाने के लिए क्या है, स्पेश, एक स्पेशल ऑर्गन चाहिए, एक स्पेशल काम करना पड़ेगा, तभी तो स्पेशल जर्म सेल बनेंगी। And we have seen that plants develop special cell and tissue types to create them. हमने प्लांट्स का केस पढ़ा था कि उसमें क्या थे, स्पेशल टिश्यूज थे, वहां पर स्पेशल सेल्स बन रही थी। हमने देखा था एंथर में क्या थे, पोलन ग्रेन बन रहे थे। हमने देखा था ओवरी में क्या था, ओव्यूल था, ओव्यूल के अंदर एग बन रहा था। तो प्लांट्स में भी क्या है, गैमीट बनने के लिए स्पेशल ऑर्गन होते हैं। Human beings also develop special tissues for this purpose. अब इंसान में भी क्या है, ये गैमीट बनने के लिए स्पेशल टिश्यू बनते हैं, स्पेशल ऑर्गन होते हैं हमारे अंदर भी। However, while the body of the individual organism is growing to its adult size, the resources of the body are mainly directed at achieving this growth. कि जब हम इंसान के अंदर जब शरीर का विकास होता है, जब शरीर अडल्ट बनने की तरफ बढ़ रहा होता है, शरीर का विकास होता है, तो जो सारी जो, जो एनर्जी है शरीर की, जो, जो भी हम फूड खा रहे हैं, जो भी एनर्जी है, वो सारी ग्रोथ में चली जाती थी। जब आप बचपन से आप एक, एक साल की उम्र से अब आप बढ़ते आ रहे हो 10, 11, 12 साल की उम्र तक, तो आपकी ज़्यादातर एनर्जी आपकी ग्रोथ में जा रही है। While that is happening, the maturation of the reproductive tissue is not likely to be a major priority. कि जब आप छोटी बचपन की उम्र में आपके शरीर का विकास होता है, उस टाइम पर आपके अंदर रिप्रोडक्टिव टिश्यू का विकास नहीं होता। उस टाइम क्या है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट, ये सब गैमेट बनना, ये सब नहीं होते, क्योंकि सारा जो बॉडी का मेन फोकस क्या होता है, शरीर का विकास करना, लेंथ बढ़ानी शरीर का, है ना।
Thus as the rate of general body growth begins to slow down, reproductive tissues begin to mature. कि अब आप ग्यारह, दस, ग्यारह साल की उम्र तक क्या है, काफी ग्रोथ हो चुकी होती है आपके शरीर की। तब आप शरीर सोचता है कि काफी ग्रोथ तो हो गई है, अब धीरे धीरे सेक्सुअल ग्रोथ भी स्टार्ट की जाए, रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी भी स्टार्ट की जाए। This period during adolescence is called puberty. Adolescence का मतलब क्या होता है? किशोरावस्था। एडोलसेंस का मतलब किशोरावस्था। पुबर्टी का मतलब होता है यौवन आरंभ, यानी जो अभी आपकी जो एज है वो एडोलसेंस एज है अभी आपकी, अभी आप किशोर हो या अभी आपकी पुबर्टी एज है। यानी कि किशोरावस्था मतलब अभी आप देखो, एक तो बचपन होता है, है ना, एक जवान होता है या वयस्क हो जाना, एडल्ट हो जाना। तो अभी आप बचपन से तो बड़े हो चुके हो, लेकिन अभी पूरी तरह से एडल्ट नहीं बने हो, अभी आप बीच में हो। इसको बोलते हैं किशोर अवस्था, एडोलसेंस एज या पुबर्टी। तो अभी आप एडोलसेंट हो, पुबर्टी हो, किशोर अवस्था की एज में हो। इसको टीनेजर भी कहते हैं लोग, है ना, टीन टीन लगता है, जैसे थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। तो आप अभी टीन एज में हो, तो अभी आप जवान पूरी तरह से हुए नहीं हो, बट जवानी की में आपने कदम रख दिया है, अभी जवान हो रहे हो आप धीरे धीरे। So how do all the changes that we have talked about link to the reproductive process? कि अब तक जो अभी हम चेंजेस की बात पढ़ करते आए हैं, जो भी चेंज आ रहे हैं बॉडी में, वो रिप्रोडक्शन से कैसे रिलेटेड हैं? चलो पढ़ते ही हैं पहले। We must remember that the sexual mode of reproduction means that germ cells from two individuals have to join together. कि हमें याद है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, जर्म सेल बनती हैं दो में, मेल में मेल जर्म सेल यानी मेल गैमेट, फीमेल में फीमेल गैमेट। और रिप्रोडक्शन कैसे होता है, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज कर जाते हैं, ज्वाइन कर जाते हैं, जिससे जाइगोट बनता है, नया बेबी तैयार होता है। This can happen by the external release of germ cells from the bodies of individuals as happen in flowering plants. कि अब जो मेल और फीमेल जो गैमेट है ये क्या कर सकते हैं, ये एक्सटर्नल बाहर निकल करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, जैसा कि फूल वाले पौधों में हमने देखा था। फूल वाले पौधों में हमने क्या देखा था, एंथर के अंदर से, एंथर के अंदर से पोलन ग्रेन निकल करके हवा में उड़ करके स्टिग्मा पे गया था। फिर स्टिग्मा के अंदर उसने क्या किया था, उसके अंदर से एक ट्यूब निकली थी और उस ट्यूब के अंदर से दो मेल गैमेट निकले थे। वो मेल गैमेट ट्यूब में से जाते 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 ओव्यूल के अंदर चले गए थे। ओव्यूल के अंदर फीमेल गैमेट था और वहां पर फ्यूजन हुई थी। तो यहाँ पर क्या है, वो एक तरह से बाहर निकले हैं, बॉडी से, एंथर से बाहर निकल करके और फिर वो रिलीज हुए हैं बाहर, हवा में रिलीज हुए हैं और फिर फिर वो एंटर किया है बॉडी के अंदर, फिर वो बाद में उनकी ज्वाइनिंग हुई है। और it can happen by two individuals joining their bodies together for internal transfer of germ cells for fusion as happens in many animals. और दूसरी तरफ क्या है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दूसरे तरीके से भी हो सकता है। उसमें क्या होता है, जो दोनों इंडिविजुअल हैं, मेल और फीमेल, मदर और फादर, वो दोनों अपनी बॉडी को जोड़ लेते हैं। जोड़ ले जोड़ लेने के बाद क्या होता है, इंटरनल ट्रांसफर होता है, यानी कि एक एक बॉडी में से दूसरी बॉडी में, बेसिकली क्या होता है, मेल में से, फादर में से जर्म सेल निकल करके, यानी स्पर्म निकल करके फीमेल की बॉडी में, मदर की बॉडी के अंदर चले जाते हैं। और फिर वहां पर मदर की बॉडी के अंदर क्या है, फीमेल गैमीट होता है। वहां पर मेल गैमीट और फीमेल गैमीट दोनों फ्यूज कर जाते हैं, ज्वाइन कर जाते हैं और फिर बेबी बनाते हैं। ऐसा काफी सारे एनिमल में होता है, जैसे गाय, भैंस, डॉग है ना, या फिर कैमल है, टाइगर है, लोयन है, ज़्यादातर जानवर हैं, काफी सारे जानवर हैं, उनमें ऐसा ही होता है। इसको इंटरनल कहते हैं, इंटरनल फर्टिलाइजेशन भी कहते हैं। आगे थोड़ा सा मैं कराऊंगा। तो क्या होता है इसमें कि मेल के अंदर से मेल गैमीट मेल की बॉडी में से निकल करके फीमेल की बॉडी के अंदर जाता है और वहां पर फीमेल गैमीट से फ्यूज करके बेबी बनाता है। इंसान के अंदर भी ऐसा ही होता है। If animals are to participate in this process of mating, their state of sexual maturity must be identifiable by other individuals. कि अगर जानवर जो हैं वो ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना चाहते हैं इस तरह से, ठीक है। मेटिंग का मतलब क्या होता है, ये सेक्सुअल प्रोसेस को मेटिंग कहते हैं। इसको हिंदी में संभोग या मैथुन भी कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं मेटिंग या कोपुलेशन या सेक्सुअल प्रोसेस या इंटरकोर्स। ये कहते हैं कि जब मेल और फीमेल के बीच में होती है, जब मेल जो है अपने गैमीट, अपने स्पर्म फीमेल की बॉडी में ट्रांसफर करता है, उस प्रोसेस को बोलते हैं सेक्सुअल प्रोसेस या मेटिंग। इसके अंदर क्या होता है कि मेल और फीमेल पहचान में आने चाहिए। ये बात ये लिखा है उन्होंने बात कि must be identifiable by other individuals, कि मेल और फीमेल पहचान में आने चाहिए कि ये मेल है या फीमेल है। जैसे many changes during puberty such as new hair growth patterns are signals that sexual maturation is taking place. कि जो पुबर्टी है, जो जो किशोर अवस्था है, उसके अंदर क्या होते हैं, जो कहीं अलग अलग तरह से ये हेयर ग्रोथ पैटर्न होते हैं, ये क्या है, ये सिग्नल देते हैं कि सेक्सुअल मैच्योरिटी हो रही है। जैसे मतलब इंसान के केस में देख लो आप, आदमी और औरत को पहचान जाते हैं ना, आदमी क्या क्या होती है, दाढ़ी होती है, मूछें होती है, तो समझ जाते हैं ये आदमी है, मर्द है। औरतों में कहते हैं दाढ़ी मूछें नहीं होती, ब्रेस्ट डेवलप डेवलप्ड हो चुके होते हैं, ब्रेस्ट बड़ी बड़ी होते हैं, तो समझ जाते हैं कि ये फीमेल है, ये औरत है।
तो इसी तरह गाय बैल में पहचान जाते हैं, इस तरह शेर शेरनी को पहचान जाते हैं। तो उन मतलब हर एक जानवरों में क्या कुछ ऐसे करेक्टर होते हैं जो मेल और फीमेल में अलग अलग होते हैं, जिससे हम पहचान जाते हैं कि ये मेल है ये फीमेल है। जैसे आप अपनी क्लास में लड़के लड़कियों को हम पहचान जाते हैं। On the other hand, the actual transfer of germ cells between two people needs special organs for the sexual act, such as the penis when it is capable of becoming erect. कि अब क्या है, जब मेल में से जो गैमीट है फीमेल की बॉडी में ट्रांसफर करना है, देखो बार बार यहाँ जर्म जर्म सेल आ रहा है, जर्म सेल आ रहा है, जर्म सेल के बजाय मैं गैमीट वर्ड यूज कर रहा हूँ, एक ही बात है, गैमीट इससे थोड़ा बड़ा वर्ड है, अच्छा वर्ड है, जर्म सेल या गैमीट कह सकते हैं, मेल गैमीट फीमेल गैमीट। कि अब मेल में से गैमीट जो है निकल करके फीमेल की बॉडी में जाना है, कौन से प्रोसेस में, सेक्सुअल प्रोसेस में, सेक्सुअल एक्ट में। इसके लिए क्या स्पेशल ऑर्गन होने चाहिए। तो नेचर ने इसलिए मेल में क्या दे रखा है, पेनिस दे रखा है। अभी हम इस अगले स्ट्रक्चर में पढ़ेंगे कि पेनिस कैसे होता है, कैसे काम करता है। तो पेनिस क्या है, मेल्स में वो ऑर्गन होता है जिसके थ्रू क्या करता है, दो काम होते हैं। एक तो इसके थ्रू यूरिन भी पास किया जाता है, है ना, पेशाब भी, इस, इस पेशाब जाने का भी, बाहर निकलने का भी यही रास्ता है। दूसरा, सेक्सुअल प्रोसेस में इसी रास्ते से स्पर्म भी जाते हैं, और कहाँ जाते हैं, मे फीमेल की बॉडी में एंटर कर जाते हैं, उसके यूट्रस में एंटर कर जाते हैं। स्पेन जो ये पेनिस है ये इरेक्ट हो सकता है, मतलब सीधा हो जाता है, सीधा हो जाता है, हार्ड हो जाता है, ताकि क्या है, जो है जो स्पर्म है वो सही से जा सके फीमेल की बॉडी में। In mammals such as humans the baby is carried in the in the mother's body for a long period. कि मैमल्स, मैमल्स देखो वर्ड है, मैमल्स किसको बोलते हैं, दूध देने वाले जानवर। दूध देने वाले जानवर को मैमल्स कहते हैं। जैसे गाय है दूध देती है, भैंस है दूध देती है, बकरी दूध है, भेड़, शेर, शेर मतलब दूध नहीं देता लेकिन शेरनी देती है दूध, शेरनी, ठीक है वो। और इंसान, इंसान भी दूध देता है, इंसान कौन दूध देता है, मदर तो दूध देती है ना, मदर तो अपने बच्चों को दूध पिलाती है। तो कोई भी जानवर जिसमें जो माँ है जो दूध देती है, अपने बच्चों के पालन पोषण करती है दूध पिला करके, उनको मैमल्स कहते हैं। तो इंसान मैमल्स ग्रुप में आता है। तो जो इंसान है उसमें क्या है, जो बच्चा है वो मदर की बॉडी में काफी लंबे समय तक रहता है, है ना, नौ महीने तक उसकी बॉडी में रहता है, माँ की बॉडी में। And will be breast fed later, और जन्म के बाद क्या है, माँ उसको दूध पिलाती है, ब्रेस्ट फेड, अपने ब्रेस्ट से दूध पिलाती है। तो बच्चों, इंसान में क्या करते हैं, जब बच्चे का जन्म हो जाता है तो छह महीने तक उसको माँ का दूध ही पिलाते हैं सिर्फ। छह महीने के बाद तो फिर थोड़ा थोड़ा उसको शहद खिलाना, या दलिया या थोड़ा खिचड़ी या दाल का पानी, थोड़ा थोड़ा कोई फ्रूट का जूस पिलाना शुरू करते हैं। और दो साल तक माँ उसको दूध पिलाती रहती है। दो साल के बाद क्या फिर दूध छोड़ देते हैं, फिर वो पूरा खाने लायक हो जाता है, फिर वो दूध, दही, घी, घी, पनीर, खीर, फ्रूट, फल, ये सब खाने लगता है, हरी सब्जियां। The female reproductive organs and breast will need to mature to accommodate these possibilities. अब क्या है, अगर बच्चों को दूध पिलाना है तो क्या है, फीमेल में क्या है, ब्रेस्ट होनी चाहिए और ब्रेस्ट में मिल्क फॉर्मेशन भी होनी चाहिए। तो फीमेल दूध इसलिए पिला पाती है कि उन्हीं के ब्रेस्ट में दूध बनता है, मेल्स में नहीं बनता, इसलिए वो नहीं पिलाते। Let us look at the systems involved in the process of sexual reproduction. कि अब हम थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे कि कौन कौन से सिस्टम है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में काम करते हैं, यानी मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हम हम पढ़ेंगे। पेनिस या गैमीट कहाँ बन रहे हैं, यूट्रस की मैं क्या कह रहा हूँ, इन सबको अब हम डिटेल में पढ़ेंगे। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम यानी कि जो मेल में जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है, अब उसको पढ़ते हैं डिटेल में। तो देखिए ये होता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये एक तरफ से दिखाया हुआ है, ठीक है, ये होता है पेनिस। तो अब इसको पढ़ते हैं। The male reproductive system consists of portions which produce the germ cells and other portions that deliver the germ cells to the site of fertilization. देखो यहाँ एक वर्ड है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन क्या होता है? जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों आपस में मिल जाते हैं, फ्यूज कर जाते हैं, ठीक है, और फिर क्या बनाते हैं, जाइगोट बनाते हैं। इस प्रोसेस को ही बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, ठीक है, प्लांट्स में भी होती है ये। तो male reproduction system, male reproductive system में क्या होता है, उसके अंदर दो तरह के पोर्शन एक्ट होते हैं। एक तो वो पोर्शन जहां पर जर्म सेल बनती है, यानी कि गैमीट बनते हैं, और मेल गैमीट को क्या क्या बोलते हैं, स्पर्म बोलते हैं, जहां पर स्पर्म बनते हैं। और दूसरा ऐसा पोर्शन है जो स्पर्म को ना फर्टिलाइजेशन तक पहुंचाता है, यानी ये एक तो ऐसी जगह है जहां स्पर्म बनते हैं, और फिर कुछ ऐसे ऑर्गन है जो क्या है, स्पर्म की ट्रांसपोर्ट में हेल्प करते हैं। The formation of germ cells और sperms takes place in the testis. कि जो जर्म सेल है या मेल गैमेट है या स्पर्म है, ये कहाँ बनते हैं, मेल्स में, टेस्टिस में बनते हैं। तो इसको चलो पहले मैं काम करता हूँ, पहले मैं पूरा डायग्राम समझा देता हूँ, फिर हम पढ़ेंगे इसको, ठीक है, इसे वो रिपीट हो जाएगा और अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। तो अरे तो इधर देखिए, ये होते हैं टेस्टिस। जो मेल है उसमें दो टेस्टिस होते हैं, ठीक है, ये एक तरह से दिखाया है, एक टेस्टिस इसके बगल में है, ठीक है। ये देखो ये टेस्टिस है, ये होता है स्क्रोटम। स्क्रोटम क्या एक थैली जैसी, एक पाउच जैसी स्ट्रक्चर है, पाउच जैसी स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये बॉडी से बाहर ऐसे लटकी होती है पाउच, इसके अंदर टेस्टिस होते हैं, ठीक है। फीमेल्स में जो है, फीमेल्स में जो एग बनते हैं ना, वो ओवरी में बनते हैं, ओवरी बाहर नहीं होती, वो बॉडी के अंदर होती है। लेकिन मेल्स में टेस्टिस में स्पर्म बनते हैं और टेस्टिस जो है बॉडी के बाहर एक पाउच में लटके होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि स्पर्म को बन, बनने के लिए ना बॉडी से थोड़ा सा कम टेम्परेचर चाहिए होता है, ठीक है, हमारी बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है? 37 डिग्री सेल्सियस। स्पर्म बनने के लिए इसको वन, ऑलमोस्ट 1.5 डिग्री सेल्सियस कम टेम्परेचर चाहिए। इसलिए नेचर ने क्या कर दिया, इसको एक थैली में बाहर लटका दिया, पाउच में बाहर लटका दिया, ताकि इसको, इसका टेम्परेचर बॉडी से थोड़ा सा कम रहे। लेकिन एग फॉर्मेशन में ऐसी जरूरत नहीं होती, इसलिए एग जो है वो बॉडी के अंदर ही बनते हैं, ओवरीज अंदर ही होती हैं। अभी हम आगे देखेंगे। तो इसको तो बोलते हैं स्क्रोटम, ये जो थैली है बाहर से जो थैली है, इसके अंदर टेस्टिस होते हैं, दो टेस्टिस होते हैं। ठीक है, टेस्टिस के अंदर से देखो एक ट्यूब निकलती है, एक ट्यूब निकलती है। टेस्टिस के अंदर क्या बनते हैं? स्पर्म बनते हैं, स्पर्म। अब टेस्टिस के अंदर से ये ट्यूब निकलती है, ठीक है, तो जब स्पर्म टेस्टिस के अंदर से चलते हैं तो वो इस ट्यूब के अंदर जरिए चलते हैं, ऐसे रास्ता देती है। तो एक टेस्टिस में से एक ट्यूब निकलती है, एक टेस्टिस इधर है वो पीछे से निकल रही है। इसको बोलते हैं वास डिफरेंस, इसको बोलते हैं वास डिफरेंस। इसके अलावा क्या है, बॉडी में मेल्स में तीन टाइप के ग्लैंड्स होते हैं। एक ग्लैंड तो ये होते हैं, इनको बोलते हैं सेमिनल वेसिकल्स। सेमिनल वेसिकल्स ये दो नंबर में होते हैं, दो होते हैं इनके, एक तो एक है, एक और इधर होता है, वो दिख नहीं रहा अभी, इस, इसके बगल में होता है। तो दो सेमिनल वेसिकल होते हैं। उसके बाद आता है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड एक ही होता है, और प्रोस्टेट ग्लैंड के बाद फिर दो ग्लैंड आते हैं, ये भी दो होते हैं, एक इस तरफ एक इस तरफ। इनका नाम होता है, यहाँ नाम लिख रखा है, इसका नाम होता है Cowper gland, C O W P E R, Cowper gland. या इसको दूसरा नाम भी होता है bulbo urethral gland, bulbo urethral gland. ये भी दो होते हैं, एक इस तरफ एक इस तरफ। तो मेल्स में तीन टाइप के ग्लैंड्स होते हैं, मेल रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स कह सकते हैं इनको, सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट और कोपर्स ग्लैंड। तो ये होता है पेनिस। अच्छा, इससे ऊपर ये देखो, ये होता है, ये जो पाउच दिख रहा है ये ब्लैडर, इसमें यूरिन बनता है, इसमें पेशाब होता है, यूरिन। ये देखो यूरेटर है, ये किडनी से आती है नाली ऊपर से, किडनी में पेशाब बनता है, वो फिर ब्लैडर में इकट्ठा हो जाता है। जब यहाँ पर काफी सारा यूरिन आ जाता है, फिर हमें एक फीलिंग आती है कि, तो फिर हम वॉशरूम जाते हैं और यूरिन बाहर निकाल देते हैं। ये होता है पेनिस। देखो बीच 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 रास्ता है, देखो इस, इस रास्ते का नाम है यूरेथ्रा, यूरेथ्रा। तो ये सेम रास्ता है, इसी में से यूरिन भी पास होता है और इसी में से क्या है, जब रिप्रोडक्शन हो रही होती है, होनी होती है, जब मीटिंग होती है, सेक्सुअल प्रोसेस होती है, तो टेस्टिस में से स्पर्म निकल करके भी इसी इस रास्ते से पास होते हैं। तो ये होता है पेनिस। तो जब सेक्सुअल प्रोसेस होती है, जब रिप्रोडक्शन होना होता है, या जब मेटिंग होती है, कोपुलेशन, संभोग जब हो रहा होता है, तो जब सेक्सुअल प्रोसेस होती है तो ये जो पेनिस है ये सीधा हो जाता है ऐसे, ऐसे थोड़े थोड़ा हार्ड हो जाता है, इसका साइज थोड़ा बड़ा हो जाता है और ये सीधा हो जाता है। सीधा इसलिए हो जाता है ताकि इसमें से जो सीधे जो स्पर्म है वो मूव करते हुए फीमेल की बॉडी में ट्रांसफर हो जाए। तो इसलिए नेचर ने एक फंक्शन बनाया है ताकि ये एक सही तरीके से फीमेल के वेजाइना के थ्रू होते हुए उसके यूट्रस में स्पर्म दाखिल हो सके। उसके लिए ये फिर क्या हो जाता है, सीधा और हार्ड हो जाता है टेम्पोररी कुछ टाइम के लिए। तो ये है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। जो स्पर्म है वो यहाँ बनते हैं टेस्टिस के अंदर। टेस्टिस एक हार्मोन भी बनाते हैं, टेस्टोस्टेरोन नाम का हार्मोन बनाता है टेस्टिस, जो मर्दों के अंदर, मेल्स के अंदर होता है, जो कि ये करता है स्पर्म फॉर्मेशन और दाढ़ी आना और जो मर्दों में जो करेक्टर होते हैं वो वाले करेक्टर कंट्रोल करता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन। ये जो स्पर्म है ये कब बनने शुरू होते हैं? ये करीब 11 साल की उम्र में, 10, 11, 12 साल की उम्र में स्पर्म बनने शुरू हो जाते हैं मेल्स के अंदर, बॉयज के अंदर, ठीक है। और सारी उम्र बनते रहते हैं लगभग। लेकिन जब 50 साल उम्र, 60 साल उम्र, जब बुढ़ापा आ जाता है तो स्पर्म बनने की स्पीड कम हो जाती है, स्पर्म बनने कम हो जाते हैं, लेकिन स्टॉप नहीं होते। जब आप फीमेल में देखोगे ना, फीमेल में बुढ़ापे में एग्स बनने बंद हो जाते हैं, लेकिन मेल्स में एक कैरेक्टर चेंज है, मेल्स में सारी जिंदगी स्पर्म बनते रहते हैं। हालांकि बुढ़ापे में जाकर के स्पर्म बनने कम हो जाते हैं, बट बनते रहते हैं। तो अब हम पढ़ते हैं, अब पढ़ते हैं बुक क्या क्या पढ़ाती है। The formation of germ cells और sperms takes place in the testis. कि जो जर्म सेल हैं या स्पर्म हैं या अच्छा, इनको हिंदी में स्पर्म को शुक्राणु कहते हैं। शुक्राणु मतलब इन फादर का, पिता का बीज जो होता है, बीज स्पर्म, ये कहाँ बनते हैं? टेस्टिस में बनते हैं। These are located outside the abdominal cavity in scrotum. Abdominal cavity बोलते हैं जो पेट वाला जो हिस्सा होता है, कि ये एब्डोमिनल कैविटी से बाहर होते हैं और किसमें होते हैं? स्क्रूटम में होते हैं। एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर होती है, जो थैली लाइक स्ट्रक्चर होती है, स्क्रूटम में होते हैं। Because sperm formation requires a lower temperature than the normal body temperature. और ये बॉडी से बाहर इसलिए होते हैं क्योंकि स्पर्म फॉर्मेशन के लिए, स्पर्म बनने के लिए इस प्रोसेस में कम टेम्परेचर की जरूरत होती है हमारे शरीर के कंपैरिजन में, इसलिए ये बॉडी से बाहर होते हैं। Testis. We have discussed the role of the testis in the secretion of the hormone testosterone in the previous chapter. कि जो पिछला जो चैप्टर था, सेवंथ चैप्टर था, अगर आपने पढ़ा हो, आ, शायद उसका नाम है केमिकल कोऑर्डिनेशन, ऐसा कुछ नाम है, वहां पर हॉर्मोन्स वगैरह हैं। तो कहते हैं हम पिछले लेसन में पढ़कर आए हैं कि जो टेस्टिस हैं वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बनाते हैं, इसके बारे में पढ़कर आए हैं पिछले लेसन में।
इन एडिशन देखो टेस्टोस्टेरोन क्या होता है, मेल हार्मोन होता है कि दाढ़ी आना, मेल के कैरेक्टर, मर्दों के जो गुण आते हैं, स्पर्म वगैरह बनते हैं, दाढ़ी मूछें आना, ये सब कैरेक्टर, आवाज का भारी होना, ये सब कैरेक्टर कंट्रोल करता है testosterone. In addition to regulating the formation of sperms, testosterone brings about changes in appearance seen in boys at the time of puberty. हाँ देखो वही बात आ गई कि एक तो, एक तो क्या करता है टेस्टोस्टेरोन स्पर्म फॉर्मेशन को नियंत्रित करता है और रेगुलेट करता है, और दूसरा करता है जो लड़कों में जो अपीयरेंस, जो शरीर में जो चेंज आते हैं ना, बाहर से कैसे दिखते हैं, मसल्स डेवलपमेंट होना, ठीक है, तो लड़कों में क्या होता है, देखो छाती चौड़ी हो जाती है, मसल्स बनने लगते हैं, डोले बनने लग जाते हैं, मसल, मसल्स बनने शुरू हो जाते हैं बॉडी में। लड़कियों में ऐसे कम कैरेक्टर्स होता है, लड़कियों में मसल्स कम बनती है। तो और ये सब कैरेक्टर कौन कंट्रोल करता है, ये टेस्टोस्टेरोन ही बनाता है। ये टेस्टोस्टेरोन ये है कि यही सारे कैरेक्टर कंट्रोल करता है, लड़कों वाले character. The sperms formed are delivered through the vas deferens which unites with a tube coming from a, from the urinary bladder. कि जो स्पर्म्स हैं वो टेस्टिस में से निकल करके वास डिफरेंस ट्यूब में से जाते हैं और ये ट्यूब आगे जा करके उस, उससे मिल जाती है, जो यूरिनरी ब्लैडर जहाँ से पेशाब जो आता है उस वाली ट्यूब से ज्वाइन कर जाती है। तभी दोनों का रास्ता सेम होता है, उसी रास्ते से पेशाब भी कर सकते हैं, उसी रास्ते से स्पर्म भी जा सकते हैं। The urethra thus forms a common passage for both the sperms and urine. इसलिए जो यूरेथ्रा है, देखो बीच में जो रास्ता लिख गया है यूरेथ्रा, यूरेथ्रा क्या है, कॉमन पैसेज है, इससे स्पर्म भी जाते हैं और पेशाब भी जाता है। Along the path of the vas deferens, glands like the prostate and the seminal vesicles add their secretions so that the sperms are now in a fluid which makes their transport easier and this fluid also provides nutrition. जो हमने ग्लैंड पढ़े थे, कौन कौन से gland, seminal vesicle, prostate gland और कोपर्स ग्लैंड, ये तीन टाइप ग्लैंड क्या करते हैं, एक लिक्विड सिक्रीशन सिक्रीट करते हैं। टेस्टिस में बनते हैं स्पर्म और ये ग्लैंड्स कुछ सिक्रीशन सिक्रीट करते हैं। एक तो एक है स्पर्म उससे क्या जाते हैं, फ्लूइड में चले जाते हैं स्पर्म्स। ये जो ग्लैंड्स की जो सिक्रीशन है ये क्या काम करती है, स्पर्म को तैरने के लिए एक मीडियम प्रोवाइड करती है, मीडियम प्रोवाइड करती है। और दूसरा स्पर्म को न्यूट्रिशन भी देती है। जो ये ग्लैंड है, सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्लैंड और कोपर्स ग्लैंड, ये एक ऐसा फ्लूइड सिक्रेट करते हैं जो स्पर्म की थोड़ी रक्षा करता है, उसको तैरने के लिए मीडियम प्रोवाइड करता है और उसको एनर्जी के लिए न्यूट्रिशन देता है। तो दूसरा क्या है, जैसे जो ये जो, जो पेशाब का जो रास्ता होता है, ये हल्का सा एसिडिक रास्ता होता है, हल्का सा, क्योंकि जो हमारा पेशाब होता है उसका नेचर, उसका पीएच हल्का सा एसिडिक होता है और एसिडिक पीएच में जो ये स्पर्म है मर सकते हैं। तो इसलिए क्या है, जो जो सेक्सुअल ग्लैंड है ये क्या करते हैं, इस रास्ते की एसिडिटी को खत्म कर देते हैं और वो जैसे स्पर्म मरते नहीं है और वो आराम से तैरते हुए जा सकते हैं।
The sperms are tiny bodies that consist of mainly genetic material and a long tail that helps them to move toward the female germ cell. कि स्पर्म्स क्या होते हैं? टाइनी बॉडीज, बड़े छोटे छोटे होते हैं, आप उनको आंखों से नहीं देख सकते, नेकेड आई से, आप उसको माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं। इनके अंदर क्या होता है? मेनली जेनेटिक मटेरियल होता है। कितना होता है? आधा, हमने पढ़ा था पिछली वीडियोस में। कितने क्रोमोसोम होते हैं स्पर्म के अंदर? तेईस क्रोमोसोम, ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम होते हैं। और स्पर्म की क्या होती है? एक टेल होती है, पूंछ होती है, जिससे वो सांप की तरह ऐसे तैरते हुए जाते हैं। अगर आप बड़ी क्लासेस में जब वीडियोस देखोगे या अपनी लैब में जब आप माइक्रोस्कोप में देखोगे तो स्पर्म कैसे सांप की तरह से तैरते हुए जाते हैं, टेल उसकी मदद करती है। जैसे हम एक सिंपल सा डायग्राम बना रखा है मैंने, ठीक है, ये ऐसा, ऐसा कुछ ऐसा स्पर्म होता है। ये हेड होता है, हेड के अंदर उसके न्यूक्लियस होता है जिसमें तेईस क्रोमोसोम होते हैं। बीच में यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं जो उसको एनर्जी देती है ताकि वो तैर सके। ये पूंछ होती है जिसकी हेल्प से वो ऐसे करते हुए तैरता हुआ चलता रहता है। तो ये था मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप यहाँ तक जितना हमने पढ़ा है यहाँ तक आप अपनी एनसीईआरटी बुक से जरूर पढ़िएगा। और इसके अलावा एक रिक्वेस्ट और करता हूँ कि आप अपनी छत पर एक कटोरे में पानी और एक मुट्ठी अनाज के दाने पक्षियों के लिए जरूर रखिएगा। मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए study joyfully, keep smiling and Namaskaram.